Hello and welcome to Telly Talkies दोस्तों bigg Boss ott के घर के अंदर अब jade हबीबी की टीम ही हुई उसके खिलाफ। जी हाँ, हो गई है jiya की और jad की लड़ाई। वजह बना फिर से खाना। भाई आफ्टर ऑल अगर आप बनेंगे दानवीर करण और सामने वाले को दिखाएंगे कि सामने वाला है बहुत निर्दयी, दूसरों का खाना खा लेता है वो, तो भाई ऐसे में लड़ाई तो होगी ही, क्योंकि jiya को लगा कि jad तो खराब कर रहा है उसकी इमेज। क्या कुछ हुआ, चलिए हम आपको पूरी खबर बताएंगे इस रिपोर्ट में। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी आप जरूर दबा लें। दोस्तों, bigg Boss ott के घर के अंदर jad के आंसू निकले थे खाने को लेकर और अब ऐसे में इसी की वजह से घर में हो गया है बवाल। जी हाँ, हम आपको बता दें कि bigg Boss ott के घर के अंदर जहां सबको लिमिटेड खाना मिलता है, वहीं घर के अंदर कल एक टास्क हुआ था और उस टास्क में जीत गई थी अभिषेक की टीम और उनको प्रीमियम राशन मिला। अब ऐसे में जीतने वाली टीम अपने प्रीमियम राशन का लुत्फ उठा रही है और ये बात हबीबी को पसंद नहीं आ रही है। तभी जब jiya अपनी लीचियां खा रही थी और आम खा रही थी बैठकर बेडरूम एरिया में, तो ये चीज़ हबीबी को पसंद नहीं आई और हबीबी ने जाकर jiya को डांट लगाई। हबीबी ने बोला, तुमको शर्म नहीं आती, बाकी घर वालों को ठीक से खाना तक नहीं मिल रहा है, उन लोगों के पास ठीक से खाने की चीज़ें नहीं हैं और तुम यहाँ पर मज़े उठा रही हो, तुम अच्छा अच्छा खाना खा रही हो। तो jiya ने उसको बोला कि तुम दिखाना क्या चाहते हो मुझको, तुम ये शो करना चाहते हो कि मैं बुरी हूँ, तुम ये दिखाना चाहते हो कि मैं बहुत हार्टलेस हूँ और मैं लोगों का खाना खा जाती हूँ। प्लीज़ यार, मुझे ये अच्छा नहीं लग रहा है, I am really not liking it, what you want to show. अरे मैंने खाना खाया क्योंकि मैंने कल टास्क में जीत हासिल की और मैं जीती, और इसमें बुरा क्या है? और मैंने सिर्फ लीची खाई है, आम तो खाया भी नहीं है, आम कहाँ से आया? वेल, हबीबी ने कहा कि तुम मुझे गलत समझ रही हो, मैं जानता हूँ तुम एक बहुत अच्छी इंसान हो, लेकिन किसी के सामने ऐसे बैठकर खाना ठीक नहीं है, इससे तुम्हारी इंसानियत का लेवल गिरता है। जैसे ही ये बोला हबीबी ने, jiya के आंसू निकलने लगे और jiya ने कहा, ठीक है, मैं ना कॉफ़ी खाऊंगी ना मैं चिकन खाऊंगी, मैं चाय भी नहीं पीऊंगी, अब तो कॉफ़ी तो दूर की बात है, कॉफ़ी को तो मैं हाथ तक नहीं लगाऊंगी। मुझे तुम्हारी ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है, तुम मुझे एक गलत इंसान पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहे हो। जिसके बाद jad ने अपनी फिलॉसफी शुरू कर दी और यहाँ पर ये बोलने लगा, नहीं नहीं, मैं जानता हूँ तुम एक बहुत अच्छे इंसान हो, लेकिन तुम्हारी ये हरकत तुम्हें बुरा बना सकती है। वेल, दोस्तों, अब jad की ये फिलॉसफी तो हमें भी समझ नहीं आई, क्या आपको आई? हमें कमेंट्स में आप ज़रूर लिख कर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।